हे दोस्तों, मेरे इस चैनल में आपका स्वागत है। मैं आपसे अब अपभ्रंश शैली के बारे में चर्चा करूंगी। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे जैन शैली के बारे में चर्चा की थी। जैन शैली में जैसे जैन शैली में चित्र सवा चश्म चेहरे बने, डेढ़ चश्म चेहरे बने, इस तरह के उसमें जैन शैली में चित्र बने। तो जैन शैली से रिलेटेड मैंने आपसे चर्चा की थी और अब मैं आपसे अपभ्रंश शैली के बारे में चर्चा करती हूँ। अपभ्रंश शैली गुजरात में जैन तथा अजैन, जो अपभ्रंश शैली है, अपभ्रंश का मीनिंग क्या होता है? सबसे पहले मेरे माइंड में ये क्वेश्चन आता है कि अपभ्रंश क्या होता है। अपभ्रंश से मतलब होता है बिगड़ा, दैट मीन्स बिगड़ा, दैट मीन्स नीचे स्तर का, यानी नीचे स्तर का जो चित्र होते हैं उनको अपभ्रंश, नीचे स्तर का उसको बोला गया है अपभ्रंश। अपभ्रंश का मीनिंग होता है नीचे स्तर का या बिगड़ा। इसके जो, इस शैली के जो चित्र हैं वो बिगड़े हुए हैं काफ़ी, इसीलिए उन्हें अपभ्रंश शैली नाम दिया। इन चित्रों के अकॉर्डिंग इनको अपभ्रंश शैली नाम दिया राय कृष्ण दास ने। तो इसी के बारे में मैं आपसे चर्चा करूंगी आज। गुजरात में जैन तथा अजैन, अजैन से मतलब होता है जिनका जैन धर्म से संबंध नहीं था, जैसे कि गीत गोविंद है, दुर्गा सप्तशती है, ये जो ये जो ग्रंथ हैं इनका जैन धर्म से कोई संबंध नहीं था। इस तरह के चित्र प्राप्त हुए थे और इस प्रकार के चित्र जो हैं वो अन्य प्रदेशों में भी मिले। इसी कारण इस शैली के नामकरण में हमेशा मतभेद रहा। अपभ्रंश शैली को शुरुआत में जैन शैली नाम दिया गया था और आनंद कुमार स्वामी ने इस शैली को पश्चिम भारतीय शैली नाम दिया था। एमसी मेहता थे, उन्होंने इसको गुजराती शैली नाम दिया था। उन्होंने 1924 में रूपम नामक पत्रिका में गुजराती शैली से रिलेटेड एक लेख भी प्रकाशित किया था। लेकिन राय कृष्णदास ने इस शैली को नाम दिया था अपभ्रंश शैली। ये जो चित्र हैं, इसीलिए ऐसे ही जो चित्र हैं वो मालवा, गुजरात, राजस्थान में भी दूसरे संप्रदाय के ग्रंथों में भी चित्र मिले थे, इसीलिए इस शैली को गुजरात या पश्चिम भारतीय शैली कहा गया। राय कृष्ण सॉरी राय कृष्ण दास ने जैन शैली का नाम बिल्कुल गलत बताया, क्योंकि वो इसको राय कृष्णदास इसको जैन शैली से, जैन शैली इसका नाम इसीलिए नहीं रखना चाह रहे थे। उन्होंने बहुत आ, बहुत इस बारे में उनके काफ़ी मत थे, क्योंकि इसका नाम जैन शैली इसलिए भी त्रुटिपूर्ण लगता था क्योंकि इसके चित्र केवल श्वेतांबरीय जैन ग्रंथों में ही मिलते हैं।
और इस शैली के कितने ही अजैन ग्रंथ मिले हैं, जिनमें गीत गोविंद, दुर्गा सप्तशती ऐसे जो ग्रंथ थे, इसीलिए इन्हें, इनका नाम जैन शैली से ये, इस जैन शैली से ये बिल्कुल सहमत नहीं हुए थे कि इसका नाम जैन शैली रखा जाए, क्योंकि इन्होंने बताया था तक कि भारत की चित्रकला में कभी संप्रदाय परक भेदभाव नहीं रहा है। उन्होंने बताया कि सित्तनवासल की जो गुफा हैं उनमें या अजंता की जो गुफा हैं उनमें जैन, बौद्ध या बाघ की जो चित्र हैं वो सब एक दूसरे से भिन्न नहीं हैं, लेकिन ये जो चित्र हैं ये बिल्कुल भिन्न हैं, ये नीचे स्तर के चित्र हैं। इसीलिए ये इसका नाम जैन शैली या जैन धर्म, जैन शैली नाम नहीं हो सकता, इसीलिए उन्होंने इसका नाम अपभ्रंश शैली रखा था, क्योंकि इस शैली में साहित्य, कला, संस्कृति इन सभी चीजों का पतन हुआ था। इस शैली में तीन प्रकार के चित्रों का निर्माण हुआ। ताड़पत्र के चित्रों का ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, जब मैं आपको जैन शैली पढ़ा रही थी मैंने तभी आपको बताया था कि जैन शैली हो या गुजराती शैली हो या अपभ्रंश शैली, शैली कोई भी हो, उन तीनों में, इन तीनों शैलियों में एक ही तरह के चित्रों का निर्माण हुआ है। ताड़पत्र पर चित्र बने, दैट मीन्स पोथियों का निर्माण हुआ। पट चित्र बने, दैट मीन्स कपड़े पर चित्रों का निर्माण हुआ। तीसरा कागज, कागज पर चित्रों का निर्माण हुआ। तो इस शैली में या जैन शैली में, इन तीनों शैलियों में कागज पर, कपड़े पर और पोथियों में यानी ताड़पत्र पर चित्र अंकित हुए हैं। इस शैली की खोज सर्वप्रथम जैन ग्रंथों से हुई है और जैन धर्म का सबसे प्राचीन जो ग्रंथ है वो है कल्पसूत्र। कल्पसूत्र के रचयिता थे जीन भद्र भाव। इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं छोटे-छोटे exam में कि अपभ्रंश शैली नाम किसने दिया, राय कृष्णदास ने दिया, या इस शैली में या पोथी चित्रण किसमें हुआ है। पोथी चित्रण पाल शैली में भी हुआ है, अगर पाल शैली ऑप्शन ना आए तो अपभ्रंश शैली, जैन शैली, इन में पोथी चित्रण हुआ है। इवन अपभ्रंश शैली में तो कागज पर भी चित्रण स्टार्ट हो गया था, जैन शैली में कागज शैली है, इसमें अपभ्रंश शैली में तो। अपभ्रंश शैली में जैन धर्म से संबंधित चित्र बने हैं, जैन शैली में जैन धर्म से संबंधित चित्र बने हैं, लेकिन पाल शैली में बौद्ध धर्म से संबंधित चित्र बने हैं। चित्रों में गिरावट जरूर है लेकिन बौद्ध धर्म से संबंधित चित्र हैं। अपभ्रंश शैली का सबसे जो अंतिम ग्रंथ था उसका नाम था सुपार्श्वनाचार्यम। इस तरह का जरूर क्वेश्चन पूछ लेते हैं exam में कि अपभ्रंश शैली का सबसे अंतिम ग्रंथ कौन सा है, तो वो है सुपार्श्वनाचार्यम। गुजरात शैली थी, गुजरात शैली में भी जस्ट लाइक अपभ्रंश शैली और जस्ट लाइक जैन शैली, इसमें भी चौर पंचाशिका ग्रंथ की रचना हुई थी, जिसमें विल्हड़ कवि अपनी प्रेयसी चंपावती और उनकी प्रेयसी चंपावती की आ, प्रेम प्रसंग के चित्र हैं, उनके आपस के चित्र बने हुए हैं।
तो इस तरह से छोटे छोटे क्वेश्चन आ सकते हैं exam में कि वसंत विलास कहाँ है, वसंत विलास किस पर बनी हुई है। तो ये मैंने आपको बताया था कि वसंत विलास कपड़े पर बनी हुई एक जनपत्री नुमा, एक कुंडली नुमा, जनपत्री नुमा एक ऐसे बनी हुई है कपड़े पर। और पट्टी है, जन्मपत्री नुमा पट्टी है, कपड़े की पट्टी है कह सकते हैं। और वसंत विलास वाशिंगटन के फियर आर्ट गैलरी में रखी हुई है और इसको अपभ्रंश शैली नाम दिया था राय कृष्ण दास ने। तो इस तरह के चित्र आज, इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं exam में। आगे बात करते हैं अपभ्रंश शैली के चित्रों की विशेषताओं के बारे में। अपभ्रंश शैली के चित्र की विशेषताएँ। अपभ्रंश शैली में सबसे पहले ये अपभ्रंश शैली है या जैन शैली है, इन शैलियों में या गुजराती शैली है, इनमें मुख्य रंगों का प्रयोग किया गया है। दैट मीन्स लाल, पीला, नीले रंगों का प्रयोग बहुत अधिक हुआ है। इसमें तो सोने का भी प्रयोग हुआ था, सोने से अलंकरणों का प्रयोग हुआ था। और इस अपभ्रंश शैली में आकृतियों की जो सीमा रेखा है वो काले रंग से बनाई बनाई गई है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था, जैन शैली में किसी निब जैसी वस्तु से, नुकीली चीज़ से बनाई गई है। और इनकी जो चेहरे हैं वो सवा चश्म है या नाक पल्ले गाल से बाहर निकली हुई दिखाई जाती है। दैट मीन्स साइड से पोज हैं, जिसमें थोड़ा सा आँख का पोर्शन दिखाया जाता है। सवा चश्म या डेढ़ चश्म बता दिखाए गए हैं चेहरे। और गाल नहीं, दूसरी साइड का गाल नहीं दिखाया जाता है, नाक लंबी दिखाई गई है। और इनकी जो आँखें हैं वो काफ़ी लंबी दिखाई गई हैं, जैसे परवल जैसी आँखें हों, पतली पतली और परवल जैसी आँखें, और उनकी जो आँखों का जो काजल है वो कान तक खिंचा हुआ है। और कमर इनकी पतली है और इसमें जो पेड़ पौधे हैं, इनमें पेड़ पौधे या पशु पक्षियों का जो अलंकरण है वो खिलौनों की भांति हुआ है। तो इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है कि अलंकरण, अलंकरणों का प्रयोग अलंकारिक रूप में, पशु पक्षियों का प्रयोग अलंकारिक रूप में किस शैली में किया गया है। तो अपभ्रंश शैली है जिसमें खिलौ, जिसमें पशु पक्षियों का या पेड़ पौधों का जो चित्रांकन किया गया है वो अलंकारिक रूप में किया गया है। दैट मीन्स बनावटी किया गो किया गया है। इसमें बहुत ज़्यादा अलंकार वगैरह, मतलब आभूषण वगैरह शो किए गए हैं अपभ्रंश शैली में। तो दोस्तों मैं अपभ्रंश शैली से ये इसीलिए बता रही थी, अपभ्रंश शैली से इसी से रिलेटेड है जैन शैली, क्योंकि जैन शैली, अपभ्रंश शैली और गुजराती शैली ये तीनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं।
एक जैसी ही हैं। बस जैन शैली, अपभ्रंश शैली, गुजराती शैली में जैन धर्म से रिलेटेड और पाल शैली में mahatma buddha से रिलेटेड चित्र बने हैं। इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है जैसे exam में कि अपभ्रंश शैली में या जैन शैली में चित्र जो हैं सबसे अधिक किसमें मिले हैं, तो हमें ये ग्रंथों में मिले हैं, पुस्तकों में मिले हैं, पोथियों में मिले हैं। और कागज पर सबसे पहला जो ग्रंथ बना है वो उसका नाम है वसंत विलास, जो कागज पर बना हुआ सबसे पहला ग्रंथ है। इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं कि जैन धर्म से रिलेटेड जो चित्र हैं, जो चित्र हैं जिनसे हमें जैन धर्म से रिलेटेड नॉलेज प्राप्त होती है, वो कहाँ हैं? वो ब्रिटिश संग्रहालय में रखे हुए हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं exam में, छोटे-छोटे क्वेश्चंस आ जाते हैं exam में। और वसंत विलास है, वसंत विलास में चौदह सौ पैंतालीस के करीब में या चौदह सौ अड़तालीस के करीब में आ, ऐसे ही ये लिखा गया था। कहीं चौदह सौ पैंतालीस शो कर देते हैं तो कहीं चौदह सौ इक्यावन भी लिखा हुआ है, चौदह कहीं चौदह सौ अड़तालीस भी लिखा हुआ है। और इसमें लगभग सेवेंटी नाइन चित्र थे। सेवेंटी नाइन दैट मीन्स नवासी, अस्सी नवासी, no no no, seventy nine, seventy nine चित्र थे इसमें, उनासी, उनासी चित्र थे। तो दोस्तों ये थी अपभ्रंश शैली। दोस्तों मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे, प्लीज़ मेरा ध्येय आपको समझाना होता है, आपको टॉपिक कंप्लीट करना होता है, चाहे वो मेरा टॉपिक एक वीडियो में कंप्लीट हो, चाहे दो वीडियो में, चाहे चार टॉपिक में कंप्लीट हो, पूरा चैप्टर या टॉपिक ख़त्म करने का ध्येय होता है। आपको अच्छे तरह से समझाने से मेरा ध्येय होता है, मेरा लक्ष्य होता है कि मैं आप तरह, आपको अपनी नॉलेज अच्छे से आपको प्रोवाइड करा सकूँ। और जो आप यूरोपियन art की बात कर रहे हैं, मैं उससे रिलेटेड वीडियो ज़रूर बनाऊंगी और इवन मैं अब इसके बाद जो मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगी वो यूरोपियन art से ही रिलेटेड लाऊंगी। वो इसलिए भी क्योंकि आप सब लोगों, आप सब लोग यही चाहते हैं कि मैं पहले यूरोपियन art भी स्टार्ट करती रहूं, तो मैं, मुझे जैसे ही टाइम लग, मिलेगा मैं आपके लिए यूरोपियन art प्रोवाइड कराऊंगी। लेकिन हो सकता है मैं वीडियो की जो क्वांटिटी है वो थोड़ी कम भी हो सकती है, वीक में एक या दो वीडियो भी मैं डालूं तो, लेकिन एक यूरोपियन art की और एक भारतीय चित्रकला से रिलेटेड वीडियो डालूंगी। आपको यूरोपियन art, एक्चुअली मैं आपको थोड़ी सी यूरोपियन art के बारे में बताती हूँ। ये भारतीय चित्रकला है जिसके बारे में हम अभी पढ़ रहे हैं। भारतीय चित्रकला भारत में है, इसकी हम इजीली स्टडी कर लेते हैं। अगर हमें इसको प्रत्यक्ष प्रमाण लेना होता है तो हम गुफाओं तक पहुंच सकते हैं, अजंता भी देखने जा सकते हैं। कभी टूर का प्रोग्राम बना लिया, अजंता देखा है, कभी दिल्ली में संग्रहालय देखा है, कहीं, आ, कभी कहीं चले गए, तो हम इजीली यहाँ हमारे इंडिया में हम पहुँच सकते हैं।
लेकिन विदेश में हम इजीली नहीं जा सकते, खर्चा बहुत ज़्यादा आता है, इजीली हम वहाँ की चीज़ें नहीं देख सकते, इसीलिए वहाँ की चीज़ें हमें हार्ड लगती हैं क्योंकि हम प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं देख सकते, किताबी नॉलेज लेते हैं, इसीलिए वो हमें इतनी हार्ड लगती है। मैं इसको कोशिश करूँगी आपको यूरोपियन art इजी तरीके से समझाने की, उसको इजी लैंग्वेज में समझाने की। <clears throat> हमने हमारी यूरोपियन art और भारतीय चित्रकला में सिर्फ डिफरेंस इतना है कि यहाँ भी देखिए प्रागैतिहासिक काल हुआ था, वहाँ भी इसी तरह का प्रागैतिहासिक काल हुआ था, यहाँ भी गुफाएं मिली हैं, वहाँ भी, यहाँ होशंगाबाद में, भीमबेटका में, मिर्जापुर में, इस जगह हमें गुफाएं प्राप्त हुई हैं और वहाँ अल्टामीरा की गुफा है, लास्कास की गुफा है, तीन भाइयों की गुफा है, इस तरह की हमें वहाँ गुफाएं प्राप्त हुई। हमारे यहाँ सिंधु घाटी की सभ्यता स्टार्ट हो गई थी, लेकिन वहाँ रोमनस्क शैली स्टार्ट हो गई थी, रोमनस्क काल, रोमनस्क शैली, उसके बाद गोथिक शैली, रोमनस्क काल का विकसित रूप गोथिक शैली कहलाने लगा था। तो इस तरीके से थोड़ा सा चेंज है। मैं ज़रूर आपको इससे रिलेटेड वीडियो बनाऊंगी और मेरा ध्येय आपको समझाने से मतलब होता है, डेली वीडियो डालने डालने का मेरा कोई ध्येय नहीं होता। जैसे मेरा ये टॉपिक चार वीडियो में या दो वीडियो में या तीन वीडियो में भी ख़त्म होता है तो मैं उतनी ही वीडियो डालूंगी। मैं डेली वीडियो डालने का मेरा कोई ध्येय नहीं है, कोई लक्ष्य नहीं है मेरा, आपको समझाना मेरा पहला लक्ष्य है। मैं अपनी नॉलेज आपको दे रही हूँ और आप अपनी नॉलेज, आप ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गेन करिए और अपनी नॉलेज आगे और भी आगे आने वाले बच्चों को, आगे आने वाले लोगों को या आपसे छोटे हैं उनको आप अपनी नॉलेज प्रोवाइड करा सकें। तो इसलिए नॉलेज गेन करते रहिए और पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए और नॉलेज गेन करिए। Thank you for watching my video and sharing my video and subscribe my channel. And bye for now.